दोस्तों, इस Video में हम लोग jharkhand राज्य के ration card में ऑनलाइन नाम सुधार कैसे किया जाता है तथा उसका क्या प्रोसेस है, स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। अगर आप या आपके किसी ग्राहक के ration card में परिवार के किसी भी सदस्य का नाम गलत है और आप उसे सुधारना चाहते हैं तो Video को पूरी देखें, कंप्लीट जानकारी दी गई है। आइए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर और जानते हैं इसका लाइव प्रोसेस। मगर उससे पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर Video आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ Video को एक लाइक कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। आइए जानते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको Aahar dot jharkhand dot G O V dot in की वेबसाइट पे आना है। लिंक आपको Video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और वहां पे आने के बाद आपको ऊपर बाईं ओर ऑनलाइन का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे में ऑनलाइन आवेदन का ऑप्शन दिखाई देगा, उसमें आपको क्लिक कर लेना है, जिससे ration card मैनेजमेंट सिस्टम की वेबसाइट खुल जाएगी। उसमें आपको यहाँ पे नीचे में रेड कलर से जो कार्ड होल्डर लॉगिन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको दो टाइप की लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, एक यूआईडी आधारित लॉगिन और एक राशन नंबर आधारित लॉगिन। तो इन दोनों की क्या विशेषताएं हैं और क्या-क्या आप कार्य यहाँ से कर सकते हैं, इसे आप पढ़ सकते हैं। तो हम लोग दाईं ओर की राशन नंबर आधारित लॉगिन करेंगे, क्योंकि इसकी इसी के अंतर्गत आप छः नंबर में देख सकते हैं यहाँ पे सदस्यों के नाम सुधार का ऑप्शन दिया हुआ है। तो इसमें आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। इसके बाद E R C M S ration card login का ऑप्शन दिखाई देगा और सबसे ऊपर में आपको ration card नंबर का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको वही ration card नंबर को डालना है जिस ration कार्ड में सदस्य के नाम को सुधार करना चाहते हैं। उसके नीचे में आपको कार्ड टाइप वाले ऑप्शन में सेलेक्ट कर लेना है कि आपका कौन सा कार्ड है, पीएच कार्ड है या ग्रीन कार्ड है। और उसके ठीक नीचे आपको पासवर्ड डालना है जो कि last eight digit of Aadhaar number head of family, मतलब जिस कार्डधारी का नाम ration card के ऊपर में लिखा हुआ है उसके आधार के आखिरी के आठ नंबर डालना है। चार नंबर शुरू के चार अक्षर को छोड़ के बाकी आठ अक्षर ही आपका पासवर्ड है, उसे आपको यहाँ पे डाल लेना है। और नीचे में जो कैप्चा आ रहा है उसे सही से फिल करना है और लॉगिन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद आप इसमें लॉगिन हो पाएंगे। और यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन बाएं की ओर दिखाई देगा, जिसमें आपका पाँचवें नंबर पे सदस्य का नाम परिवर्तन का ऑप्शन दिखाई देगा, उसमें आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे में सेलेक्ट मेंबर वाले ऑप्शन में किसी एक परिवार के सदस्य को चुनना है, जिसे चुनने के बाद उसके आधार के आखिरी दो अंक आपको यहाँ पे दिखाई देगा और यहाँ पे आपको उसी सदस्य का आधार नंबर डालना है और फिर वेरीफाई पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने स्टेप टू खुलेगा नीचे में, उसमें आपको सेलेक्ट मेंबर वाले ऑप्शन में उस मेंबर को सेलेक्ट करना है जिसके नाम को आप सुधार करना चाहते हैं और उसके नीचे में आपको तीन ऑप्शन मिलेगा कि आप नाम सुधार करना चाहते हैं या फिर पिता या पति का नाम सुधार करना चाहते हैं या माँ का नाम सुधार करना चाहते हैं। तो इसमें से आपको जो भी सुधार करना है उसे चुनें। मैं फ़िलहाल यहाँ पे आपको एक नाम सुधार करके दिखाने वाला हूँ। तो आप यहाँ पे ऊपर में देख रहे होंगे एमडी सलीम को मैंने सेलेक्ट किया है और उसका जो भी नाम सुधार करना है, सुधार वाला नाम आपको यहाँ पे डालना है। ऊपर में आपको इंग्लिश अक्षरों में डालना है और नीचे में हिंदी अक्षरों में डालना है। और फिर यहाँ पे नीचे में आपको उसका कोई एक प्रूफ देना है, जो कि नोटरी भी हो सकता है, स्कूल सर्टिफिकेट भी हो सकता है या आधार कार्ड भी हो सकता है। तो चूज फाइल वाले ऑप्शन में क्लिक करें और उसे आप पहले से स्कैन करके रख लें और यहाँ से सेलेक्ट करें। और उसके नीचे में अपलोड सेल्फ डिक्लेरेशन फाइल आपको पहले से लोड करके रखना है। वो कहाँ से लोड होता है मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको वापस Aahar dot jharkhand dot G O V dot in की वेबसाइट पे आना है और दोबारा से ऑनलाइन सेवा वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ऑनलाइन आवेदन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसे खोलने के बाद यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिससे आपके सामने सभी सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म के डाउनलोड लिंक दिखाई देगा। तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट में self declaration form for name change का ऑप्शन दिखाई देगा। इसमें आपको राइट क्लिक करना है और open link in new window वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिससे एक नई विंडो खुलेगी और वहाँ पे आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। और इसमें आपका जो भी खाली जगह दिया हुआ है, कार्ड धारक का नाम के जगह पे कार्ड धारक का नाम भर ले, राशन संख्या भर ले, से पुराना नाम भरना है। जिस सदस्य का नाम सुधार करना चाह रहे हैं उसका जो राशन कार्ड में नाम मौजूद है उसे आपको पुराना नाम में भरना है और नया नाम में जो आप सुधार करना चाहते हैं उसी नाम को भरना है। और नीचे में स्थान तथा दिनांक भर लेना है और उसका हस्ताक्षर करा देना है कार्डधारी का और उसका नाम नीचे में लिखना है और इसे फिर स्कैन करके आपको सेव कर लेना है कंप्यूटर में। मैंने फ़िलहाल इस फॉर्म को पहले से स्कैन करके रखा हूँ तो मैं वापस उसी को अपलोड कर देता हूँ। और फिर उसके नीचे सेंड रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिससे आपके सामने the request to change name have been successfully का ऑप्शन दिखाई देगा यहाँ ऊपर में। और अगर आपने इस फॉर्म को फिल करने में कुछ ज़्यादा ही देरी लगा दी, टाइम ज़्यादा लगा दिया, तो आपके सामने इस टाइप का ऑप्शन आएगा, you are not authorise to access that location. तो फिर आपको दोबारा से जल्दी से कम समय में आपको इस फॉर्म को फिल करना है, जिससे आपका सफलतापूर्वक फॉर्म फिलअप हो सके। और फॉर्म फिलअप होने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और वहाँ से आपको प्रिंट का ऑप्शन दिखाई देगा, जिससे आपको प्रिंट कर लेना है और दो कॉपी प्रिंट करना है। एक कॉपी कस्टमर को अपने पास रखने के लिए कहना है और दूसरा कॉपी उसे ऑफिस में जाके जमा करने के लिए कहना है। और इसके बाद का प्रोसेस अधिकारियों का प्रोसेस होता है। सबसे पहले आपको बीएसओ अप्रूव कर देगा, उसके बाद आपको फिर डीएसओ के पास आपका चल जाएगा। डीएसओ लॉगिन में आपको फिर से जब अप्रूव हो जाएगा, उसके बाद आपका आवेदन सफलतापूर्वक सुधार कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार की कोई कठिनाई होती है तो आप हमें कमेंट करके बताएं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की ढेर सारे टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में। आपका दिन मंगलमय हो।